हेलो दोस्तों नमस्ते बुमिचलन में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं अंडे से बनी पनीर की सबजे देखें दोस्तों हमारी पनीर की सबजे कितनी स्वाधिष्ट बनी है चलिए चलते हैं दोस्तों हम अंडे की पनिर की सबजी कैसे बनाते हैं इसके लिए हमने अंडा लिया है इसको हम फोड लेंगे एक एक करके हम सभी अंडे को फोड लेंगे और इसमें डालेंगे हल्दी थोड़ा एक चमस मेच डाल देंगे और स्वाद अनुसर नमक डाल देंगे और इसको चमस की साहता से अच्छे से मिला लेंगे ताकि ये अंडे में अच्छे से मिल जाए नमक मिर से और हल दे देखे तो ये मिल चुका है इसको अब हम पनी में बांद लेंगे इसको हम पनी में अच्छे से बांद लेंगे ताकि इसके अंदर पानी ना घुस पाए और इसको हम डबल कर लेंगे देखिए दोस्तों हमारी अंडे डबल हो चुकी है अब इसको हम गरम पानी में डाल देंगे उबलने के लिए देखिए दोस्तों अंडे उबल चुकी है इसको अब हम ठंडे होने के लिए रख देंगे हमारी अंडे ठंडी हो चुकी है इसको हम अब पनी को निकाल लेंगे देखिए दोस्तों हम पनी को फाड़ कर अंडे को निकाल लेंगे थोड़ी गरम है दोस्तों इसलिए अची से नहीं निकल पा रहा है अब इसको हम पनीर के आकार में छोटे छोटे तुगड़ों में काट लेंगे देखिए दुस्तों इसको हम अच्छे से काट लेंगे छोटे छोटे आकार में आप अपने पसंद से काट सकते हैं आपको जैसे पसंद है मैं ऐसे काट रही हूं देख लिएजिए सभी अंडे को हम काट लेंगे चोटे-चोटे तुकड़ों में कि देखिए दुस्तों हमारे पैनिस कट चुकी है हमें कड़ाई में तेल गरम उनकले रखे थे उसमें हम इसको डाल देंगे प्राइब करने के लिए क्या हम देखिए झाल झाल देखी जस्तों हमारे ने फ्राई हो चुकी है इसको हमें प्लेट में निकाल देंगे दोस्तों सभी एंडो को इसी तरह हम प्राई कर लेंगे देखी दोस्तों हमारे सभी एंडो प्राई हो चुका है इसको एक ब्लेट में निकाल देंगे दोस्तों इसी तेल में हम डाल देंगे जीरा और हरे मीर्च अवरे बिलाई और हरे मीर्च अवरे दुकाहिए और प्याज डाल देंगे और इसको अच्छे से फून लेंगे ब्राउन होते तक और इसको अच्छे से ब्राउन होते ब्राउन होते ब्राउन होते हैं देखिए दोस्तों ये भून चुका है हमारा प्याज अभी इसमें डाल देंगे हम कटी हुई टमाटर और इसको अच्छे से भून लेंगे और थोड़ा हल्दी डाल देंगे इसमें लाल मिश टाल देंगे और धन्या पाउडर डाल देंगे जीरा पाउडर डालेंगे और स्वादर्म सार नमक डाल देंगे यह इसको अच्छे से भून लेंगे देखें दोस्तों हम इसको थोड़ा पानी डाल देंगे मसालों को पकाने के लिए अब इसको पकने के लिए रखे देंगे देखें दोस्तों हमारी मसाले पक रही है इसको थोड़े दिर और पका लेंगे देखें दोस्तों हमारी मसाले अब पक चुकी है इसमें डाल देंगे हम अंडे प्राइ किया हुआ और इसको अच्छे से चमस की सहाथा से मिला देंगे ताकि मसाला अच्छे से मिल जाए संडों में देखें दोस्तों यह मिल चुका है अब इसको थोड़े दर पका लेंगे देखें दोस्तों यह पक चुकी है आप चाहो तो ऐसी ही खा सबते हो लेकिन मैं इसमें पानी डालूँगे झाल के लेकिन है आप पानी से मिल जाएक कि अच्छे से छोड़े यह सबते है आप शॉड़ें दो अच्छे से मिल खानी जाएक आप पानी से मिल खावें यह जाएक देखिए दोस्तों हमारी अंडेट की सब जिवन कर तयार है